StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों फाइनली हर साल की तरह इस बार भी जो इकोनॉमिक सर्वे है बजट के एक दिन पहले रिलीज कर दिया गया है। देखिए बजट का जो डिटेल एनालिसिस है वो तो मैं कल आपके लिए लेकर आऊंगा, लेकिन यहां पर हम डिटेल से चर्चा करेंगे इकोनॉमिक सर्वे के बारे में। यहां पर जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर है उनकी जो पूरी टीम है वो इस पूरे इकोनॉमिक सर्वे को बनाती है। और फाइनली पार्लियामेंट में क्योंकि आज पहला दिन था, निर्मला सीतारमन जी हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने उसको पार्लियामेंट में टेबल कर दिया। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल से चर्चा करके बताऊंगा क्योंकि इस बार थोड़ा सा अलग है। हर साल क्या होता है कि यहाँ पर जो इकोनॉमिक सर्वे है वो आपका थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी को आता है और फर्स्ट ऑफ फरवरी को बजट आता है। लेकिन हम सबको पता है इस बार जो बजट है वो इंटरिम बजट आया था क्योंकि चुनाव था, और फाइनली इसी की वजह से यहाँ पर ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई को बजट आएगा कल, और आज ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को इकोनॉमिक सर्वे रिलीज कर दिया गया है। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको यहां पर बता दूं कि आप में से जो भी लोग 2025 की UPSC की तैयारी कर रहे हैं, हमारा जो नया प्रतिज्ञा बैच है वो ले सकते हैं। देखिए ये जो प्रतिज्ञा बैचेस होते हैं हमारे, इसमें खास बात ये हमने लाई है कि जो भी आप फीस पे करते हो, जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर जो भी फीस है वो आपको रिफंड कर दिया जाएगा अगर आप 2025 का प्रीलिम्स एग्जाम क्रैक कर लेंगे। तो 2025 का प्रीलिम्स एग्जाम जस्ट क्रैक करिए और ये पूरा फीस आपको मिल जाएगा। और इसको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ किसी भी कोर्स किसी भी बैच में एडमिशन ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा कि मैं आपको कह रहा था, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने आज first day of monsoon session को यहां पर जो इकोनॉमिक सर्वे है 2023-24 का वो रिलीज कर दिया गया। अब ध्यान रखिएगा, एक चीज इंपॉर्टेंस है आप सबके लिए जानना कि जब हम इकोनॉमिक सर्वे की बात करते हैं तो यहां पर जो ईयर होता है वो होता है 2023-24, मतलब पिछला वाला फाइनेंशियल ईयर जो 2023, अ, फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2024 के बीच में पिछले फाइनेंशियल ईयर में हमारे देश में क्या हुआ, किस तरह की स्थिति बनी, उसके बारे में होता है। और जो बजट होता है वो बेसिकली हमारा जो आगे आने वाला वर्ष है, मतलब ये जो करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है जैसे कि 2024-25 का, उसके बारे में होता है। तो ये मेन डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। खैर यहां पर मैं आपको बताऊं तो सर्वे क्या हुआ था कि थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी को भी रिलीज कर दिया गया था, लेकिन ये आपका जस्ट एक रिव्यू था, प्रॉपर सर्वे नहीं था, फुल सर्वे नहीं था, जैसा कि आप देख सकते हो। और मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाया था। ये जो पूरा सर्वे है, फुल सर्वे है, वो आज जाकर रिलीज किया गया है। खैर अब क्वेश्चन यहां पर यह भी आएगा, बहुत से लोगों को पता ना हो कि इकोनॉमिक सर्वे होता क्या है। देखिए इसके नाम से ही आप समझ पाएंगे कि एक डिटेल्ड रिपोर्ट होता है हमारी देश की इकोनॉमी का, मतलब हमारे देश की इकोनॉमी में पिछले फाइनेंशियल ईयर में क्या-क्या हुआ, क्या स्थिति बनी, हमारा देश किस दिशा में जा रहा है, उसके बारे में बताया जाता है। और इसको प्रिपेयर कौन करता है? यह प्रिपेयर किया जाता है यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स है उसके अंदर आता है इकोनॉमिक डिवीजन, उनके द्वारा इसको प्रिपेयर किया जाता है और इसको लीड करते हैं खुद चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर। अब क्या हुआ था कि देश के आजादी के बाद अगर आप देखोगे 1950 से लेकर 1964 के बीच में तो इकोनॉमिक सर्वे अलग से प्रेजेंट नहीं होता था, वो बजट के साथ ही एक डिटेल स्टेटमेंट रिलीज कर दिया जाता था। लेकिन उसके बाद से लेकर 2011 तक अगर आप देखिए तो एक वॉल्यूम में यहां पर जो इकोनॉमिक सर्वे है वो रिलीज किया गया। लेकिन फिर 2010-11 से लेकर 2020-21 के बीच में दो वॉल्यूम्स आती थी, दो बुक यहां पर आती थी अगर आपको याद हो। लेकिन क्या हुआ है कि पिछले साल यहां पर वापस से सिंगल वॉल्यूम में कर दिया गया, मतलब सिर्फ एक सिंगल वॉल्यूम की जो बुक है वो रिलीज की जाती है। जैसे पिछला वाला आप देख सकते हो यहां पर जो इकोनॉमिक सर्वे है 2022-23 का, ये मैं पिछला वाला बता रहा हूं, 2023 में जो इकोनॉमिक सर्वे रिलीज हुआ था तो ये 2022-23 आपको देखने को मिलेगा। और पिछले साल आपको याद है भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा था, इसकी वजह से इसका जो पूरा थीम है वो भी आपको यहां पर देखने को मिलेगा। खैर इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है मैं आपको बताता हूं। देखो एक चीज ध्यान रखिएगा, इकोनॉमिक सर्वे ये सरकार के ऊपर बाइंडिंग नहीं होता, मतलब इकोनॉमिक सर्वे के अंदर जो जो यहां पर चीजें दी गई हैं कि सरकार को ये करना चाहिए वो करना चाहिए, तो ऐसा नहीं है कि सरकार के ऊपर बाइंडिंग है, सरकार चाहे तो उसको एक्सेप्ट कर सकती है या फिर रिजेक्ट कर सकती है। लेकिन स्टिल आप कह सकते हैं क्योंकि जो भी चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर होते हैं वो सरकार के साथ मिलकर ही यहां पर काम करते हैं, तो ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो इसी की वजह से जो इकोनॉमिक सर्वे है वो हमारे देश की अर्थव्यवस्था जानने के लिए सबसे डिटेल्ड रिपोर्ट होता है। अगर आपको जानना है कि हमारे देश में क्या चल रहा है, आप इकोनॉमिक सर्वे उठा के देख लीजिए, उसका एनालिसिस देख लीजिए, आपको लगभग सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो इस बार का जो इकोनॉमिक सर्वे आप देख सकते हो 2023-24 का, इसमें कई सारे चैप्टर्स हैं जैसा कि आपको यहां पर देखने को मिलेगा, जैसे state of the economy, monetary management, prices and inflation को लेकर क्या कहा गया है, एक्सटर्नल सेक्टर को लेकर क्या कहा गया है। तो मैं इस वीडियो में क्या करूंगा, एक तो आपको पहला ओवरव्यू बताऊंगा और उसके बाद जितने भी चैप्टर्स हैं उसमें जो जो इंपॉर्टेंट चीजें थी उसके बारे में मैंने हाईलाइट्स कर दिया है ताकि आपका कुछ भी यहां पर ना छूटे, जो भी इंपॉर्टेंट चीज है वो सब कुछ आपका इसमें कवर हो जाएगा। तो खैर सबसे पहला क्वेश्चन यह है कि इकोनॉमिक सर्वे 2023-24 ने क्या कहा है। देखिए यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये बोली गई है कि जो भारत की अर्थव्यवस्था है वो रोबस्ट है और स्टेबल है, मतलब हमें घबराने की जरूरत नहीं है, चिंता करने की जरूरत नहीं है। भले ही बहुत सारे जियोपॉलिटिकल चैलेंजेस हैं, कहीं वॉर हो रहा है, कहीं पर फूड प्रोडक्शन कम हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, उन सारी चीजों के बीच में भारत एक रेजिलियंस के तौर पर उतरा है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं ये जो इकोनॉमिक सर्वे है इस बार का, इसमें टोटल 476 पेज आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें यह बताया गया है कि भारत की इकोनॉमी सॉलिडिफाई कर चुकी है पोस्ट कोविड रिकवरी। मतलब जो कोविड का एक दौर था वो अब पूरी तरह से पीछे छट छूट गया है, अब हमें उसकी तरफ देने, देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी तक क्या हो रहा था कि कोविड से हम शायद उतना उभर नहीं पाए थे। कोविड का कहीं ना कहीं जो संकट है, वो जो कहते हैं ना बादल है, वो एक तरह से अभी तक छाया हुआ था, उससे हम जूझने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन अब वो सारी चीजें फाइनली खत्म हो चुकी हैं, अब हमें अलग तरीके से आगे बढ़ना है, ग्रोथ करना है। यहां पर बोला गया सर्वे के अंदर कि हमारे देश में जो पॉलिसी मेकर्स हैं उन्होंने बहुत क्रूशियल रोल, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट रोल अपनाया है ताकि हमारे देश की इकोनॉमिक और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बनी रहे। साथ ही साथ बोला गया है कि ग्लोबल वोलेटिलिटी के बावजूद भारत की अर्थव्यवस्था ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। सर्वे ने हाईलाइट किया है कि यहां पर अगर हमें सस्टेनेबल डोमेस्टिक, अ, स-, अ, एक तरह से ग्रोथ चाहिए, सब कुछ चाहिए, तो हमें और चीजों पर फोकस करना पड़ेगा। मतलब कि हमारे डोमेस्टिक फ्रंट पर और ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। यहां पर हैवी लिफ्टिंग शब्द का इस्तेमाल किया गया है और बोला गया है कि यहां पर दुनिया भर में अगर आप देखोगे तो आज के डेट में बहुत मुश्किल हो गया है एग्रीमेंट को रीच करना। मतलब आप देखते ही रहते होगे कि कभी कोई पड़ोसी देश प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। दुनिया भर में अगर आप कोई एक पर्टिकुलर एग्रीमेंट करना चाहते हो तो उसको करना बड़ा मुश्किल है। रशिया का किसी के साथ बनता है, किसी के साथ नहीं बनता है। सेम उसी प्रकार से यूएस का किसी के साथ बनेगा, नहीं बनेगा। तो इस पूरे माहौल में हमें अपने डोमेस्टिक फ्रंट को मजबूत करने की आवश्यकता है, क्योंकि ग्लोबली बहुत सारे इश्यूज हैं, चाहे ट्रेड हो, इन्वेस्टमेंट हो, क्लाइमेट हो, इन सब पे आप एग्रीमेंट नहीं कर पाओगे। और फिर इसके साथ साथ बोला गया है कि जो पब्लिक इन्वेस्टमेंट है अभी तक उसने भारत की अर्थव्यवस्था को बचा कर रखा है। मतलब रीढ़ की हड्डी कहते हैं ना, वो एक तरह से पब्लिक इन्वेस्टमेंट बन गई है। लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों, पब्लिक इन्वेस्टमेंट कभी भी लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल नहीं हो सकता। अगर हमें अपने देश की अर्थव्यवस्था को और तेजी से बढ़ाना है, ग्रोथ का मोमेंटम मजबूत रखना है, तो प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट लाना ही पड़ेगा। मेरा कहने का मतलब है, आपको याद होगा कोविड के दौरान क्या हुआ था। कोविड के दौरान बेसिकली सरकार ने खर्च करना स्टार्ट किया, क्योंकि लोग खर्चा कर नहीं रहे थे, कई लोगों की आमदनी कम हो गई थी, तो इसकी वजह से सरकार को खर्च करना मजबूरी हो गया था। सरकार खर्चा करेगी ही करेगी, अदरवाइज जीडीपी जो हमारी नीचे गई थी कोविड में वो और नीचे जा सकती थी। तो उस समय तो चलो पब्लिक सेक्टर ने संभाल लिया थोड़ा, लेकिन अब यहां पर जरूरत है कि जो प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट है वो बढ़े। और इकोनॉमिक सर्वे के अंदर बोला गया है कि अब 2022 के बाद से ऐसा लग रहा है कि धीरे-धीरे जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है वो इकोनॉमी में बढ़ रहा है, and that is the sign of encouragement, ऐसा इकोनॉमिक सर्वे कह रहा है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है, बहुत से लोग जानना चाहते होंगे जीडीपी ग्रोथ को लेकर क्या बोला गया है इकोनॉमिक सर्वे के अंदर। देखो यहां पर सबसे पहले इकोनॉमिक सर्वे ने कहा है कि हमें एक कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए, मतलब भारत की जो जीडीपी ग्रोथ है ना वो एक कॉन्टेक्स्ट में समझने की कोशिश करनी चाहिए। जैसे कि अगर मैं कहता हूं कि अगर दुनिया की जीडीपी बढ़ रही है सेवन परसेंट से और हम बढ़ रहे हैं एट परसेंट से। तो क्या ये बहुत अच्छी बात है? मतलब कोई हमने बहुत कारनामा कर लिया? नहीं किया। अगर मान लो दुनिया की जीडीपी बढ़ रही है तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट और हम अचीव कर रहे हैं एट परसेंट, नाइन परसेंट, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी खबर है। तो वो कॉन्टेक्स्ट हमें थोड़ा समझना पड़ेगा। तो इकोनॉमिक सर्वे का यहां पर यह कहना है कि जो अभी वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक आया था उसमें यह बताया गया कि दुनिया की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो 2023 में 3.2 परसेंट रही है और ये आपको अलग-अलग देशों में अलग-अलग प्रकार की इकोनॉमी देखने को मिलेगी, इकोनॉमिक ग्रोथ देखने को मिलेगी। जैसा कि यहां पर आप देख सकते हो 2023-24 में यहां पर आप देख पाएंगे 3.2 परसेंट के आसपास ग्रोथ रही है। ये एवरेज है पूरे दुनिया की ग्रोथ का। जहां तक एडवांस्ड इकोनॉमीज का सवाल है, जो ऑलरेडी डेवलप्ड हो चुके हैं, उनका ग्रोथ 1.6 परसेंट रहा। जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनका ग्रोथ 4.3 परसेंट रहा। तो भारत किसमें आता है? भारत आता है emerging market and developing economies में। तो हमें इनसे थोड़ा कंपेयर करने की कोशिश करनी चाहिए। तो इसके मुकाबले अगर आप देखोगे 2023-24 में जो भारत की जीडीपी ग्रोथ रही वो कितनी थी? वो बहुत अच्छी थी, इट वाज 8.2 परसेंट, मतलब एवरेज था पूरे दुनिया के डेवलपिंग इकोनॉमीज का 4.3 परसेंट, हमने ग्रो किया 8.2 परसेंट से, मतलब विच इज बेटर. यहां पर इकोनॉमिक सर्वे का कहना है। इनफैक्ट इकोनॉमिक सर्वे ने यह भी बताया कि पिछले चार क्वार्टर में भारत ने तीन क्वार्टर में एट परसेंट से ज्यादा की ग्रोथ दिखाई है। तो यहां पर बेसिकली जो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है उसको भारत ने मेंटेन किया है, जिसकी वजह से भले ही ग्लोबल फैक्टर्स भले ही कितने भी खराब हों, कहीं वॉर हो रही हो, कहीं पर कुछ हो रहा हो, उसका डायरेक्ट असर भारत की अर्थव्यवस्था पर बहुत कम पड़ा और यही चीज हमें मेंटेन करने की जरूरत है। जहां तक सवाल है आगे आने वाले समय में क्या, मतलब अभी जो प्रेजेंट फाइनेंशियल ईयर है 2024-25 का, इसमें भारत की जीडीपी ग्रोथ छह सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट से लेकर सेवन परसेंट के बीच में रह सकती है, ऐसा इकोनॉमिक सर्वे का कहना है। और देखिए इकोनॉमिक सर्वे ने यह कहा कि अगर आप इसको कंपेयर करोगे 2019-20 से, मतलब दो हज़ार उन्नीस बी ये बीस ये प्री कोविड का समय था, कोविड के जस्ट पहले, तो वहां से लेकर अभी तक पांच साल में हमारा जीडीपी ग्रोथ में 20 परसेंट का जंप आया है, विच इज गुड, क्योंकि कोविड में तो क्या हुआ था, जीडीपी नीचे गिर गई थी, नेगेटिव में चली गई थी। तो पूरे दुनिया को अगर आप कंपेयर करो, हमारा देखो, तो हमने काफी अच्छा काम किया है इसको लेकर। तो ये इकोनॉमिक सर्वे कह रहा है। देखो अब आप में से बहुत से लोग ये कहते हैं सर ये तो सिर्फ तारीफ ही करा, वो तारीफ ही करेगा, आपको क्या लगता है? मतलब इकोनॉमिक सर्वे है तो वो सरकार के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। अब बहुत कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिसको लेकर वो सुझाव देते हैं, लेकिन डायरेक्ट आपको ऐसा बहुत बड़ा कोई क्रिटिसिज्म इकोनॉमिक सर्वे के अंदर यूजुअली देखने को नहीं मिलता। मैं ये हमेशा बात कहता हूं जब भी इकोनॉमिक सर्वे बनाता हूं। खैर अब मैं आता हूं यहां पर इन्फ्लेशन को लेकर, क्योंकि जीडीपी ग्रोथ और इन्फ्लेशन इसके बारे में काफी चर्चा होती है। और देखिए यहां पर यह बोला गया है कि 2021-22, 2022-23 ये जो दो वर्ष थे, इसमें Covid nineteen pandemic, geopolitical tension, supply disruption, इन सब की वजह से इन्फ्लेशन काफी हाई चल रहा था। भारत में भी अगर आप देखोगे तो इन्फ्लेशन हमारा 6-7% के ऊपर चला गया था। यूजुअली क्या होता है, यहाँ पर जो आरबीआई को मैंडेट दिया गया है वो यही है कि इन्फ्लेशन 2% से लेकर 6% के बीच में रहना चाहिए, एवरेज 4% होना चाहिए। लेकिन ये 6% के ऊपर चल रहा था, जो कि चिंताजनक बात थी। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है कि अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने टाइमली जो इंटरवेंशन किया, जो इश्यूज को रिजॉल्व किए, आरबीआई ने यहां पर स्टेप्स लिए, इसको देखते हुए हमारा जो रिटेल इन्फ्लेशन है वो 5.4% पर आ गया है, जो कि कोविड पैंडेमिक से लेकर अभी तक आप देखोगे तो सबसे लोएस्ट लेवल पर है। तो इन्फ्लेशन अब कंट्रोल में आ गया। लेकिन मैं अगेन यहां पर एक चीज कहूंगा, अभी रिसेंटली मैंने वीडियो भी बनाया था रिगार्डिंग फूड इन्फ्लेशन। देखो ओवरऑल भले ही आपको ये 5.4% देखने को मिल रहा है, let me tell you जो फूड इन्फ्लेशन है वो लगभग 9% को भी क्रॉस कर गया है। और आपको पता ही है आम नागरिक के ऊपर जो सबसे ज्यादा असर कोई चीज करती है वो है फूड इन्फ्लेशन। तो भले ही कोई इंसान गाड़ी ले ना ले, फ्रिज ले ना ले, मतलब एसी ले ना ले, लेकिन वो खाना तो खाएगा ही ना। तो फूड इन्फ्लेशन कितना है वो बहुत मायने रखता है। तो फूड इन्फ्लेशन काफी बढ़ गया था और इकोनॉमिक सर्वे में भी उसको लेकर चर्चा किया गया और बताया गया कि because of adverse weather conditions और इंटरनेशनल इश्यूज की वजह से हमारा जो फूड इन्फ्लेशन है वो हाई चल रहा था। यहाँ पर जो वेदर इवेंट्स खराब हुए, रिजर्वायर्स भारत के अंदर आपने देखा होगा कई डैम्स वगैरह में पानी कम हो गया था, क्रॉप डैमेज हुआ, इन सब की वजह से पिछले साल एल नीनो आ रखा था, इन सब की वजह से यहाँ पर हमारे प्रोडक्शन पर असर करा और इसी की वजह से यहाँ पर फूड इन्फ्लेशन बढ़ा था। फिर नेक्स्ट यहाँ पर एक और चीज इंपॉर्टेंट है कि आरबीआई ने भी काफी मदद की ओवरऑल इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि रेपो रेट आपको याद होगा कोविड के समय रेपो रेट को नीचे कर करके 4% कर दिया गया था। मतलब लोगों के लिए सुविधा दे दी गई थी कि आपको जितने पैसे उधार लेना है ले लो, लोन लो, होम लोन लो, कार लोन लो, ताकि हमारे देश की जीडीपी बढ़ सके। लेकिन जब यहाँ पर इन्फ्लेशन बढ़ा, इसको देखते हुए आरबीआई ने धीरे धीरे क्या किया, 4% हमारे रेपो रेट को बढ़ा बढ़ाकर 6.5% पर ले आए और जिसकी वजह से हम इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर पाए हैं। तो ये हो गई इन्फ्लेशन की बात। अब मैं आता हूं यहां पर banking and financial sector performance को लेकर क्या कहा गया है, क्योंकि मैंने आपको बताया ना इस इकोनॉमिक सर्वे में कई सारे चैप्टर्स हैं, तो उसमें एक और चैप्टर है regarding banking and financial sector. उसके अंदर बोला गया है कि अगेन इस साल भी 2023-24 में भारत का बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सेक्टर में काफी अच्छा स्ट्रांग परफॉर्मेंस दिया है। जो बैंक क्रेडिट ग्रोथ है वो डबल डिजिट में दिखा है, मतलब 10% से ऊपर दिखा है। अब ऑब्वियस सी बात है, किसी भी बैंक के लिए अच्छी बात होती है कि लोग ज्यादा से ज्यादा क्रेडिट लें, क्योंकि जब लोग ज्यादा क्रेडिट लेंगे और उस पर इंटरेस्ट चुकाएंगे तभी तो यहां पर बैंक को फायदा होगा। फिर इसके अलावा एनपीए, आपको याद होगा 4-5 साल पहले एनपीए की काफी चर्चा होती थी, मतलब non performing asset, Vijay Mallya पैसे लेके भाग गया, कोई दूसरा पैसे लेके भाग गया, इसकी वजह से बैंकों को काफी नुकसान हो रहा था और इसी की वजह से एनपीए को कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट था। इनफैक्ट मैं देख रहा था कि एक समय था कि जो सरकारी बैंक है उनका एनपीए 13%, 14% चला गया है। मतलब 100 रुपए अगर किसी सरकारी बैंक ने दिया है तो 13-14 रुपए तो वापस ही नहीं आए।
तो ये तो बहुत बड़ा झटका होता है और ऐसा लग रहा था कि क्या कई सारे बैंक्स क्रैश कर सकते हैं, लेकिन यहां पर टाइमली इंटरवेंशन की वजह से एनपीए को कंट्रोल किया गया और अब ये मल्टी ईयर लो पर आ चुका है। I think शायद अब मैं वीडियो भी बनाया था, मुझे याद है, ये करीब तीन परसेंट के आसपास आ गया है, दो ढाई परसेंट के आसपास। तो काफी अच्छा इंप्रूवमेंट हुआ है एनपीए की अगर हम बात करें। जहां तक कैपिटल फॉर्मेशन, देखो यहां पर एक और चीज बोला गया, आपको याद होगा, स्टॉक मार्केट परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है। तो इसमें क्या होता है ना, जो कंपनीज वगैरह हैं वो क्या करती हैं, कैपिटल जुटाती हैं। अब कैपिटल कहां से जुटाएंगी, जब अपनी कंपनीज को लिस्ट करेंगी। तो आपको याद होगा अभी रिसेंटली आईपीओज वगैरह काफी सारे आए हैं। तो जो प्राइमरी कैपिटल मार्केट है जिसमें आईपीओ वगैरह लॉन्च किया जाता है, उसके माध्यम से दस पॉइंट नाइन, टेन पॉइंट नाइन लाख करोड़ रुपए जुटाया गया। मतलब प्राइमरी कैपिटल मार्केट ने फैसिलिटेट किया कंपनीज को कि वो 10 लाख करोड़ से ज्यादा जुटा सकें। तो ये भी एक दर्शाता है कि भारत की अर्थव्यवस्था काफी मजबूत है, लोग पैसे लगाने के लिए रेडी हैं। और स्टॉक मार्केट के बारे में तो क्या ही कहना, मतलब जिस प्रकार से लगातार बढ़ता जा रहा है स्टॉक मार्केट, मतलब डर भी लग रहा है कि क्या होगा, कुछ बबल तो क्रिएट नहीं हो रहा, लेकिन ओवरऑल यहां पर ठीक है। बाकी आप देख सकते हैं कि जो भारत का market capitalisation to GDP ratio है ये फिफ्थ लार्जेस्ट हो गया है दुनिया में अगर हम बात करें, और इसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो शायद मैंने बनाया भी था, मुझे याद है। खैर नेक्स्ट अगर हम बात करें एक्सटर्नल सेक्टर के बारे में, एक दूसरा चैप्टर भी है यहां पर इस इकोनॉमिक सर्वे के अंदर। एक्सटर्नल सेक्टर के अंदर बोला गया है कि अगेन भारत का एक्सटर्नल सेक्टर काफी मजबूत है डिस्पाइट जियोपॉलिटिकल टेंशंस। मतलब आप कोई भी मेजर ले लीजिए भारत का, चाहे लॉजिस्टिक्स परफॉर्मेंस इंडेक्स देखिए, हमने अपनी रैंक इंप्रूव की है। 2018 में रैंक थी हमारी फोर्टी फोर्थ, 2023 में हो गई thirty eighth in out of 139 countries. जहां तक एक्सपोर्ट डाइवर्सिफिकेशन का सवाल है, इसका कहने का मतलब यह हुआ कि भारत कितने देशों को यहां पर एक्सपोर्ट करता है, तो हमने और ज्यादा देशों को एक्सपोर्ट करना स्टार्ट किया है। इससे फायदा यह होता है कि अगर मान लो हम बहुत सारा एक्सपोर्ट सिर्फ चाइना को कर रहे हैं और चाइना के साथ टेंशन बढ़ गया और चाइना ने हमारा एक्सपोर्ट ब्लॉक कर दिया, तो इसकी वजह से हमें इश्यूज आ जाएंगे, हमारी जीडीपी नीचे जा सकती है। तो जरूरी होता है कि हमारा डाइवर्सिफिकेशन हो, हम ज़्यादा से ज़्यादा देशों को एक दो कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट ना रहें, हम ज़्यादा से ज़्यादा देशों को यहाँ पर एक्सपोर्ट करें। और अल्टीमेटली एक्सपोर्ट ज़्यादा करने की वजह से जो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट है वो भी काफ़ी बेहतर हुआ है। यहां पर आप देख सकते हो it is it has been narrow to 0.7% of GDP in 2023-24। और इसका कारण यह है कि हमने यहां पर ज़्यादा मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट किया है, जो गुड्स एक्सपोर्ट होता है वो किया है, और साथ ही साथ सर्विस एक्सपोर्ट भी हमारा बढ़ा है, जिसकी वजह से ओवरऑल करंट अकाउंट डेफिसिट भी कम हो गया है। इसके अलावा यहां पर सर्विस एक्सपोर्ट की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो it has grown by 4.9%, मतलब वन बिलियन डॉलर का हमने सर्विस एक्सपोर्ट किया है and that is mainly because of IT software services. आपको पता ही है भारत महारत हासिल कर चुका है IT software services के अंदर, चाहे इन्फोसिस हो, टीसीएस हो, काफ़ी बड़े बड़े बिजनेस करते हैं। जहां तक रेमिटेंसेस का सवाल है, मतलब भारतीय लोग जब बाहर जाते हैं और वहां से पैसे भेजते हैं तो आप देख सकते हैं पूरे दुनिया में भारत टॉप रेमिटेंस रिसिपिएंट है और ये पहुंच गया 2023 में 120 बिलियन डॉलर, मतलब इतना सारा पैसा भारत में आया था। जहां तक फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट का सवाल है, मतलब कि जो बाहर के निवेशक हैं वो हमारे स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं, तो उनका भी पॉजिटिव ही रुझान रहा है। यूजुअली क्या होता है कि जो पैसा भारत में आता है उसमें से काफ़ी सारा वापस चला जाता है जब वो लोग पैसे कमा लेते हैं, लेकिन 2023-24 में ये आपका पॉजिटिव में रहा है, मतलब ज़्यादा पैसा भारत आया है। जहां तक फॉरेक्स रिजर्व का सवाल है, हम सबको पता है फॉरेक्स रिजर्व अगेन कितना इंपॉर्टेंट है, मतलब जिसमें हम हमारे पास कितना डॉलर रिजर्व में पड़ा है, गोल्ड पड़ा है, आरबीआई फॉरेक्स रिजर्व रखती है। तो यहां पर हम 10 महीने का कवर कर सकते हैं, मतलब जो भी हमारे पास है आपको पता ही होगा 650 बिलियन डॉलर को हमारा क्रॉस कर चुका है फॉरेक्स रिजर्व। तो कंफर्टेबली हम 10 महीने तक, अगर हम सपोज कुछ भी हमारा रिजर्व नहीं बढ़ता है और और पैसा नहीं आता है हमारे पास, तो 10 महीने तक हमारा आराम से चल जाएगा। आपको याद होगा 1991 के समय भारत के पास सिर्फ 15 दिन का रिजर्व बचा हुआ था, तो ये बड़ा चिंता की बात है। फिर इसके अलावा हमारा जो एक्सटर्नल डेट है दैट कवर्स 98%, मतलब जो भी हमने बाहर से पैसे उधार लिए हैं और हम उसको फॉरेक्स रिजर्व से कंपेयर करें तो हम उसको आसानी से पे कर पाएंगे, तो ये चिंता करने की बात नहीं है। और एक्सटर्नल डेट भी अगर आप देखोगे तो ये रेशियो अगर हम बात करें debt to GDP, external debt to GDP ratio, ये सिर्फ 18.7% है। क्योंकि क्या होता है ना, भारत सरकार वगैरह भी पैसे लेती है, भा, भारत की कंपनीज भी पैसे उठाती हैं, लेकिन हमें कोशिश ये करना चाहिए कि बाहर के देशों से हम ज़्यादा पैसे उधार ना लें, क्योंकि जब हमें पैसे लौटाने होते हैं तो वो भी डॉलर्स में करने होते हैं ना, और अचानक से मान लो कोई क्राइसिस आ गया तो कैसे कर पाएंगे, तो ये हमें थोड़ा कंट्रोल रखना चाहिए। फिर एक्सटर्नल सेक्टर के अंदर अगर हम बात करें तो यहाँ पर कई सारे चैलेंजेस भी हैं, जैसे कि पूरी दुनिया की जीडीपी ग्रोथ कम हो रही है तो डिमांड कम होगी, डिमांड कम होगी तो हम एक्सपोर्ट उतना नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा बहुत से दो देश हैं वो ट्रेड प्रोटेक्शनिज्म अपना रहे हैं, मतलब कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट थोड़ा कम करना चाहते हैं, तो इसकी वजह से भारत को थोड़ा नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पर सरकार और प्राइवेट सेक्टर को दोनों को जो बैरियर्स है उसको रिमूव करने की कोशिश करनी चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि भारत का ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट हो, जिसकी वजह से हमारा जो एक्सटर्नल सेक्टर है वो और मजबूत हो सकता है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो इकोनॉमिक सर्वे के अंदर एक बड़ी बात कही गई है, अभी तक आप देख रहे होगे काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट किया जा रहा था चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट को। जो चाइनीज़ कंपनीज हैं वो भारत में इन्वेस्ट करना चाहती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं भारत सरकार अलाउ नहीं कर रही थी। रिसेंटली मैंने अपने वीडियो में एक बताया भी था कि भारत में कई सारे कंपनीज हैं जो वीज़ा दिलाना चाहते हैं चाइनीज़ लोगों को कि वो भारत में आए, उनको एक्सपर्ट्स की ज़रूरत है, स्पेशली IT sector वगैरह के अंदर, इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर के अंदर। तो यहाँ पर क्या है कि जो चाइनीज़ कंपनीज हैं उनको अलाउ किया जाए, वो और इन्वेस्टमेंट करेंगे तो भारत को फायदा ही होगा, ऐसा इकोनॉमिक सर्वे का कहना है। फिर नेक्स्ट यहाँ पर एक जो चैप्टर है इकोनॉमिक सर्वे के अंदर, that is regarding climate change and energy transition. तो देखिए इसके अंदर ये बोला गया है कि भारत जो कदम उठा रहा है क्लाइमेट चेंज को लेकर, उसकी सराहना बाहर के देश कर रहे हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं। जैसे कि एक रिपोर्ट आया था बाय इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन, उन्होंने भारत के एफर्ट को रिकॉग्नाइज किया है कि क्लाइमेट एक्शन के मामले में भारत सबसे ज़्यादा कमिटेड है। मतलब हम इकलौते जी ट्वेंटी देश ऐसे हैं जो टू डिग्री सेंटीग्रेड का जो वार्मिंग है उसके अंडर रहने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब क्या है कि आपको पता ही है, ये बोला जा रहा है कि पूरी दुनिया में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में यहाँ पर टू डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, हमारा जो सी लेवल है राइज नहीं होना चाहिए। तो क्या होगा कि हर एक देश को यहाँ पर टारगेट दिया जाता है कि हर एक देश इसको कंट्रोल करने के लिए क्या कर रहा है। तो जी ट्वेंटी देशों में भारत इकलौता देश है जो कि इसकी पालना कर रहा है। हम बहुत सारे कदम उठा रहे हैं। इनफैक्ट आप देख सकते हो दो हज़ार चौबीस थर्टी फर्स्ट मई तक हमारा जो भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कैपेसिटी है भारत का, उसमें से 45% हम नॉन फॉसिल सोर्सेज से बनाते हैं। जैसे विंड एनर्जी हो गया, सोलर एनर्जी हो गया, इस तरह के सोर्सेज से हमारा आता है लगभग 45% इलेक्ट्रिसिटी। इसके अलावा भारत ने कई सारे इंटरनेशनल इनिशिएटिव्स लिया है क्लाइमेट चेंज को देखते हुए, जैसे कि आप देख सकते हो international solar alliance, one world one sun one grid, इसको लेकर काम चल रहा है। इसके अलावा coalition for disaster resilient infrastructure, infrastructure for resilient island states हो गया, मतलब जो आइलैंड देश हैं उनके लिए, उनको सहयोग करने के लिए, क्योंकि अगर सी लेवल राइज होगा तो सबसे पहले ये छोटे छोटे आइलैंड कंट्रीज डूबेंगे, तो उनको, उनके लिए भारत ने इनिशिएटिव लिया। Leadership group for industry transition, तो ये सारे इनिशिएटिव ग्लोबल लेवल पर भारत ने लिया है। फिर नेक्स्ट यहां पर इकोनॉमिक सर्वे में एक बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, that is regarding social sector, मतलब कि सोशल सेक्टर के माध्यम से देश के लोगों को कैसे फायदा पहुंचाया जा रहा है। और इसके अंदर यहां पर बोला गया है कि भारत सरकार ने कई सारे कदम उठाए हैं एम्पावरमेंट के लिए। चाहे एजुकेशन सेक्टर की अगर हम बात करें तो जैसे आपको याद होगा न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी दो हज़ार बीस के बीस में, तो एजुकेशन पॉलिसी तो दो हज़ार बीस में आई थी, लेकिन समय समय पर आपने देखा होगा हमारे एजुकेशन पॉलिसीज में कई सारे बदलाव किए जा रहे हैं। तो उसके माध्यम से यहाँ पर स्पेशल फोकस है जो फाउंडेशनल लिटरेसी है, क्योंकि क्या कहा जाता है कि हमारे यहाँ पर लोग पढ़े लिखे तो हैं, लोग ग्रेजुएशन तो कर लेते हैं, लेकिन उनके पास वो स्किल नहीं है जिससे वो नौकरी मिल सके। तो इस बार अब क्या है कि सरकार जो एजुकेशन पॉलिसीज ला रही है, अपना रही है, उसमें स्किल के ऊपर काफ़ी फोकस कर रही है, ऐसा इकोनॉमिक सर्वे का कहना है। फिर और क्या आता है सोशल सेक्टर में, जैसे हेल्थ केयर हो गया, आयुष्मान भारत स्कीम सरकार ने लॉन्च किया जिसमें कार्ड इश्यूज किए गए थे। थर्टी करोड़ आयुष्मान भारत कार्ड इशू है। और आपको पता है इसकी वजह से 1.25 लाख करोड़ ये पैसा गरीबों का बचा है। मतलब अगर उनके पास ये कार्ड नहीं होता तो टोटल जितने गरीब खर्चा करते तो उसका वैल्यू होता 1.25 लाख करोड़। तो इकोनॉमिक सर्वे का कहना है कि इतना सारा पैसा बचाया गया। इसके अलावा सरकार मेंटल हेल्थ के ऊपर काफ़ी फोकस कर रही है। वुमेन लेड डेवलपमेंट, आपको पता होगा सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से यहाँ पर एनकरेज कर रही है महिलाओं को कि वो भी भागीदारी दें, मतलब हिस्सा बने इकोनॉमी के अंदर। तो इसके माध्यम से भी वुमेन लेड डेवलपमेंट किया जा रहा है। फिर नेक्स्ट यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है अगेन, और आपको पता ही है कि एग्रीकल्चर को लेकर काफी डिबेट होता है, काफी डिस्कस होता है कैसे इसको बढ़ाया जाए। तो इकोनॉमिक सर्वे में बोला गया है कि अगर हम इसके ऊपर थोड़ा सा कोशिश करें एग्रीकल्चर के ऊपर, फूड मैनेजमेंट के ऊपर, तो हम इस सेक्टर को और ऊपर ले जा सकते हैं। यहां पर अगर हम इसके ग्रोथ की बात करें, एवरेज एनुअल ग्रोथ, आप देख सकते हो ये करीब 4% को भी क्रॉस किया है पिछले पांच सालों में। ऑल्दो 2023-24 में जो पिछला वाला फाइनेंशियल ईयर था उसमें शायद उतनी ग्रोथ आपको देखने को नहीं मिलेगी, इट वाज जस्ट 1.4%, लेकिन पिछले पांच साल का एवरेज यहां पर बताया गया है कि 4% से ऊपर रही है। फिर इसके अलावा इसके जो अलाइड सेक्टर्स हैं, चाहे लाइव स्टॉक हो गया, फिशरीज हो गया, वो भी अच्छा खासा ग्रोथ किए हैं। जैसे लाइव स्टॉक सेक्टर आप देख सकते हैं 2014-15 से 2022-23 में 7% का ग्रोथ हर साल दिखाए हैं एवरेज ग्रोथ। फिशरीज सेक्टर भी आप देख सकते हो 8-9% का ग्रोथ हुआ है। मतलब एग्रीकल्चर के साथ जो उसके अलाइड सेक्टर्स हैं बाकी के लाइव स्टॉक, फिशरीज, उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। और इसके लिए क्या है कि सरकार का भागीदारी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि क्योंकि अब आपको पता है एग्रीकल्चर में, फिशरीज में, वहां पर लोगों को क्रेडिट की आवश्यकता होती है, पैसों की आवश्यकता होती है, जिसकी वजह से अभी तक क्या होता आ रहा था कि बहुत से लोग इनफॉर्मल तरीके से पैसा लेते हैं। साहूकार वगैरह आपने सुना होगा, गाँव गाँव वगैरह में कोई कोई बड़ा व्यक्ति है जिसके पास बहुत सारा पैसा है, तो गरीब व्यक्ति क्या है उसके पास जाकर पैसा उधार लेता है और उसको बहुत सारा इंटरेस्ट चुकाना पड़ता था। लेकिन अब देखिए चीज़ें काफ़ी बदल गई हैं। यहाँ पर बताया गया है कि 1950 में देश आज़ाद जब हुआ था, 90% जो लोग पैसा लेते थे वो इनफॉर्मल तरीके से लेते थे, लेकिन आज के डेट में ये घटकर 23% हो गया है। मतलब अभी भी लोग ले रहे हैं और सरकार को उनको मेन स्ट्रीम में लाने की आवश्यकता है। इसके अलावा यहाँ पर गवर्नमेंट जो है वो फोकस कर रही है on providing timely, cost effective and adequate credit, मतलब समय पर सही तरीके से लोगों को क्रेडिट मिल सके। और जब उनको ये चीज़ मिलेगा तो हमारा एग्रीकल्चर और फूड मैनेजमेंट वाला जो पूरा सेक्टर है वो अपलिफ्ट हो सकता है। इसके अलावा फूड प्रोसेसिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसके ऊपर सरकार अगेन फोकस कर रही है, ऐसा इकोनॉमिक सर्वे कह रहा है। मतलब जैसे मान लो अगर मैं कहता हूँ कि जैसे टमाटर है, टमाटर को अगर आप उसको केचप बनाकर बेचते हो तो आपको बहुत अच्छा रिटर्न आता है, लेकिन सिंपली टमाटर आप बेचोगे तो किसान को उतना फ़ायदा शायद नहीं होता। तो अगर जहां पर खेती वगैरह है काफ़ी ज़्यादा और उसके आसपास बहुत सारे फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं, तो उससे किसानों को बहुत फ़ायदा हो सकता है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा लगाना चाहिए। फिर इसके अलावा यहाँ पर आपको याद होगा सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना चलाई थी, जिसके तहत सरकार बहुत सारा फ्री में अनाज दे रही है। करीब 81.35 करोड़ लोगों को फ्री में अनाज दिया जा रहा है हर महीने। और फ्यूचर फो, फोकस एरियाज क्या होना चाहिए उसके बारे में भी कुछ कुछ चीज़ें लिखी गई हैं, आप चाहो तो इसको पॉज करके देख सकते हैं। खैर नेक्स्ट यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है इकोनॉमिक सर्वे के अंदर, दैट इज रिगार्डिंग इंडस्ट्री. जाहिर सी बात है एग्रीकल्चर तो है ही है इंपॉर्टेंट जो हमने डिस्कस किया, लेकिन इंडस्ट्री और इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अल्टीमेटली क्या है कि आज भी अगर आप देखिए तो हमारे देश में एग्रीकल्चर में लगभग 50% जनता है जो एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है, लेकिन उन वो कम करने की आवश्यकता है। और उनको किधर भेजना है? उनको भेजना है सर्विस सेक्टर में, इंडस्ट्रियल सेक्टर में। तो इंडस्ट्री में भी क्या है कि हमारे देश में स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो इकोनॉमिक सर्वे में बताया गया कि जो हम ग्रोथ की बात कर रहे हैं ना, देश की जो जीडीपी ग्रोथ अभी हुई है 2023-24 में 8.2%, इसमें इंडस्ट्रियल सेक्टर का बहुत बड़ा योगदान है। आप देख सकते हो इंडस्ट्रियल ग्रोथ हुई है करीब 9.5%। तो जाहिर सी बात है ये ओवरऑल जीडीपी ग्रोथ से ज्यादा हुई है यहां पर। चाहे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की हम बात करें, स्टील सेक्टर, स्टील पहले आपको मैं बता दूं 10 साल पहले हम नेट इंपोर्टर हुआ करते थे, हमें स्टील बाहर से मंगाना पड़ता था, लेकिन आज के डेट में हम नेट एक्सपोर्टर हो गए हैं एक पिछले 10 वर्षों में। कोल प्रोडक्शन लगातार यहां पर बढ़ाया जा रहा है ताकि अगेन जो हम बाहर से कोयला वगैरह मंगाते हैं वो मंगाने की आवश्यकता ना पड़े। और इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं, मैं सब कुछ मैं नहीं बता रहा हूं, जो इंपॉर्टेंट चीज है मैं उसी के ऊपर फोकस कर रहा हूं। इसके अलावा यहां पर गवर्नमेंट ने कई सारे इनिशिएटिव लिए हैं, जैसे कि इंडस्ट्रीज में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, कि क्या जो कागज पत्तर वगैरह है क्या वो सरकार उसको जल्द से जल्द अलाउ कर रही है कि नहीं, उसको पास किया जा रहा है कि नहीं, करप्शन कम है कि नहीं, वो सब इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा आपको याद होगा इंडस्ट्रियल सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए पीएलआई स्कीम सरकार लेकर आई, अलग अलग सेक्टर में, मोबाइल वगैरह के प्रोडक्शन में, बहुत सारी चीजों में, तो उसकी वजह से भी बहुत सारा इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्रीज में आया है because of PLI scheme. फिर इसके अलावा एमएसएमई को सपोर्ट करने के लिए, that is micro small medium enterprise को सपोर्ट करने के लिए आप देख सकते हैं 2023-24 में पिछले फाइनेंशियल ईयर में सरकार ने 9000 करोड़ रुपए as credit guarantee fund trust for MSME दिया था। और इसी की वजह से आप देखिए यहां पर सरकार ने 91.76 लाख लोन्स गारंटी के तौर पर खुद लिए हैं, मतलब ये लोन लोगों को नहीं मिल पाते अगर सरकार गारंटी नहीं लेती। और इसकी वजह से आप देखिए 6.7 लाख करोड़ लोन जो है डिसबर्स किया गया है, यहां पर इंडस्ट्रीज को दिया गया है ताकि वो कारखाने सेटअप कर सकें। तो यहां पर हमने बात किसकी कर ली, एग्रीकल्चर की कर ली, इंडस्ट्री की कर ली, और एक और चैप्टर है इकोनॉमिक सर्वे के अंदर रिगार्डिंग सर्विसेज, और इसके अंदर अगेन बोला गया है कि बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। सर्विस सेक्टर का कॉन्ट्रीब्यूशन आपको पता है हमारे देश की जीडीपी में सबसे ज्यादा है, लगभग 55% कंट्रीब्यूशन सर्विस सेक्टर से आया था पिछले साल 2023-24 में।
और इसका ग्रोथ हुआ है लगभग 7.6%। और यहां पर आप देखिए मैंने purchasing managers index, global service export, ये सब में आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। क्या होता है पीएमआई इंडेक्स में, क्या होता है कि जब वैल्यू 50 से ज्यादा होती है तो मतलब हम पिछले महीने के मुकाबले ज्यादा अच्छा परफॉर्म किए हैं। और मैं आपको बता दूं पिछले 35 महीने से, 35 मंथ से, मतलब 2021 से अगर आप देखोगे अगस्त के महीने से अभी तक लगातार हमारा पीएमआई इंडेक्स बढ़ता रहा है, मतलब हर महीने महीने दर महीने हम बेटर परफॉर्म किए हैं। उसी प्रकार से ग्लोबल सर्विस एक्सपोर्ट भी आप देख सकते हो, 4.4% of world's commercial service export, ये भारत का हिस्सा है एक्सपोर्ट के मामले में। अब इसके अलावा देखिए आज के डेट में किसकी चर्चा होती है, जो इमर्जिंग जॉब डिमांड्स हैं, जैसे आज के डेट में एआई की चर्चा होती है, ब्लॉकचेन की चर्चा होती है। तो इकोनॉमिक सर्वे में बोला गया है कि हमें इन से, इन सेक्टर्स के अंदर और ज़्यादा स्किल प्रोवाइड करने की आवश्यकता है, चाहे ब्लॉकचेन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, मशीन लर्निंग है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, cyber security, cloud computing, big data analytics, augmented reality, ये सब उभरते वाले सेक्टर्स हैं। And let me tell you, मैं आपको बता भी दूं कि इसी को ध्यान में रखते हुए StudyIQ ने भी अपना स्किल बेस्ड कोर्स भी चालू किया है, क्योंकि हमारे UPSC कोर्स बाकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के तो आते ही हैं, लेकिन हमें कहीं ना कहीं इस चीज़ में फील हुआ कि आगे आने वाला समय एआई का है, मशीन लर्निंग का है, और इसी को देखते हुए अभी के लिए हमने क्या किया है, जो एआई वाला कोर्स है, बेसिकली मैं चैट जीपीटी वगैरह की बात कर रहा हूं, वो सब भी कोर्स, अ, StudyIQ ने लॉन्च किया। मैं जस्ट आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा था। खैर यहां पर आप देख सकते हैं अगेन जो इंपैक्ट है एआई का सर्विस एक्सपोर्ट के ऊपर वो कितना होगा, क्योंकि इसको लेकर काफी ज्यादा डर है। जो हमारे देश में एक्सपोर्ट सेक्टर है, सर्विस जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, IT sector, तो उनको बहुत डर है कि एआई के आने की वजह से सर्विस सेक्टर हमारा बहुत ज़्यादा खराब हो सकता है, इंपैक्ट हो सकता है। लेकिन इकोनॉमिक सर्वे के अंदर बताया है कि अगर हम इसका इंपैक्ट देखें भी तो ज़्यादा से ज़्यादा 0.3% से 0.4% के बीच में होगा अगले 10 वर्षों में। तो ऐसा हमें बहुत ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ हमें लोगों को और ट्रेनिंग देनी पड़ेगी इन सारी चीज़ों में ताकि वो फ्यूचर रेडी हो। अगर हम नहीं करेंगे ऐसा तो कहीं ना कहीं जो यूथ है भारत का, जो स्किल हम नहीं प्रोवाइड करेंगे तो वो वेस्टेज हो जाएगा। फिर इसके अलावा अगेन यही चीज़ बोला जा रहा है बार बार कि सरकार और इंडस्ट्री दोनों को मिलकर ये चीज़ करना होगा, अपस्किल ऑफ वर्कफोर्स। और फाइनली यहां पर मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इकोनॉमिक सर्वे के अंदर क्या-क्या सुझाव दिए गए हैं सरकार को, कि मतलब सरकार को किन चीजों के ऊपर फोकस करना चाहिए। ये तो अभी तक हमने इंपॉर्टेंट चीजों पर बात कर लिया, लेकिन यहां पर आप देख सकते हो कुछ पॉलिसीज एरिया के बारे में बात की गई है कि कुछ पॉलिसी एरियाज हैं जहां पर सरकार फोकस करेगी तो देश को फायदा हो सकता है, जैसे कि जॉब एंड स्किल क्रिएशन, ये पहले ही हमने बात कर लिया। मैक्सिमाइजिंग एग्रीकल्चर सेक्टर पोटेंशियल, हमारे देश में अभी अभी भी हमने एग्रीकल्चर सेक्टर का जो पोटेंशियल है उसको मैक्सिमाइज नहीं किया है। फिर इसके अलावा एमएसएमईज में जो इश्यूज हैं उसके ऊपर सरकार को फोकस करना चाहिए। यहां पर हमें ग्रीन ट्रांजिशन की तरफ आगे बढ़ना है, वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे जैसे समय बीतता जाएगा, अभी आपको याद होगा जिस तरह की गर्मी पड़ी थी, शायद कोई बिलीव ही नहीं कर सकता। मैंने भी आज तक इस तरह की जो गर्मी है कभी भी एक्सपीरियंस नहीं की। तो ये क्या है, क्लाइमेट चेंज है। तो जरूरी हो जाता है कि ग्रीन ट्रांजिशन पर सरकार फोकस करे। इसके अलावा यहाँ पर navigating relations with China, again China को लेकर हमें थोड़ा सा देखना होगा, समझना होगा कि कैसे उसके साथ रिलेशंस मैनेज किया जाए और जो भी इन्वेस्टमेंट वगैरह है उसको भारत में अलाउ करना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर भारत में corporate bond market, bond market में आपने देखा होगा अभी रिसेंटली मैंने वीडियो भी बनाया था रिगार्डिंग जो भारत सरकार का बॉन्ड है उसको ग्लोबल इंडिसेस में भी इंक्लूड किया गया है, जिसकी वजह से भारत में काफ़ी सारा पैसा आएगा, बिलियंस ऑफ डॉलर्स आएंगे। फिर इसके अलावा इनइक्वालिटी को कैसे टैकल करना, क्योंकि नो डाउट इनइक्वालिटी बढ़ती जा रही है, तो सरकार उसको लेकर क्या कर सकती है। हेल्थ क्वालिटी अगेन इंप्रूव करना है यंग पॉपुलेशन का, क्योंकि हेल्थ नहीं रहेगा तो वेल्थ नहीं रहेगा, ये इंपॉर्टेंट है। और फाइनली एक और चीज़ है, आपने देखा होगा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी अक्सर एक बात करते रहते हैं अमृतकाल के बारे में। उसका मकसद यही है कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को डेवलप्ड नेशन बनाना है। तो इसको अगर हमें लाना है ग्रोथ स्ट्रैटेजी फ्रॉम अमृतकाल, तो कहां पर फोकस करना है? अगेन प्राइवेट इन्वेस्टमेंट ज़्यादा से ज़्यादा है। इसके अलावा एग्रीकल्चर जो मैंने आपको बोला, ये हमारे देश का ग्रोथ इंजन बन सकता है, ये फोकस करना है, बहुत इंपॉर्टेंट। ग्रीन ट्रांजिशन अगेन इसको भी इंक्लूड किया गया है इसमें। एजुकेशन एम्प्लॉयमेंट गैप, एजुकेशन तो हम ले आते हैं लेकिन उनको एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल पाता, वो गैप को कैसे फुलफिल किया जाए, ये सारी चीज़ें, एमएसएमईज वगैरह हो गया, ये सब चीज़ें फोकस करेंगे तो हम अमृतकाल की तरफ बेहतर तरीके से बढ़ पाएंगे। और जाने से पहले अगेन ये चार्ट आप देख सकते हो, पॉज कर सकते हो, जैसे कि जीडीपी ग्रोथ का चार्ट है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। फिस्कल डेफिसिट, ये अच्छी चीज़ है, लगातार गिर रहा है। फॉरेक्स रिजर्व जो है वो हमारा लगातार बढ़ता जा रहा है। फूड ग्रेन प्रोडक्शन अगेन बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा है, लेकिन हाँ हमने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है। और इसके अलावा इंडस्ट्रियल ग्रोथ भी जो है वो भी आपकी ठीक ठाक परफॉर्मेंस चल रही है। सर्विस सेक्टर भी लगभग आठ दस परसेंट के आसपास ग्रो कर रहा है। कैपिटल एक्सपेंडिचर अगेन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, सरकार जो खर्च कर रही है जितना ज़्यादा वो कैपिटल एक्सपेंडिचर पर करेगी, सड़क बनाने में, फ्लाईओवर बनाने में, ये सब ज़्यादा हमारे देश को ग्रोथ दे सकते हैं। तो यही पूरा वीडियो था दोस्तों। आई होप कि अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक डिटेल आपको एनालिसिस में लाना चाहता था, एक ओवरव्यू देना चाहता था यहाँ पर कि इकोनॉमिक सर्वे 2024 में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज है वो आपको पता चल गई होगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखिए क्या बता सकते हो इनमें से कौन सा ऐसा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसने कंट्रीज को इस टर्म में डिवाइड कर रखा है, मतलब किसी कंट्री को आईडीए कहा है, किसी को आईबीआरडी, किसी को ब्लेंड कंट्रीज, मतलब इस बेसिस पर आप उस ऑर्गेनाइजेशन से लोन ले पाओगे। तो कौन सा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने ये चीज किया है, आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट टाइम।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।